हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में मैं आपको नवरात्रि में कुछ ऐसी चीज़ें जिनको खाना शुभ माना जाता है, अच्छा माना जाता है, उन चीज़ों के बारे में बताऊंगी। तो इसके लिए आप मेरी वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए और जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। तो हिंदू धर्म में नवरात्रि के नौ दिन बहुत ही ज़्यादा पवित्र माने जाते हैं और इस दौरान किए जाने वाले सभी काम शुभ माने जाते हैं। नवरात्रि के इन नौ दिनों में कुछ लोग पूर्व navratri vrat करते हैं। ऐसा माना जाता है कि माँ भगवती का व्रत उपवास रखने से आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। कुछ खाने की चीज़ें ऐसी होती हैं जिनका अपने व्रत के में खाने में शामिल करना बहुत ही शुभ माना जाता है। तो आइए जानते हैं ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जिनको माँ भगवती का भोग लगाना और व्रत में खाने के लिए काम में लेना शुभ माना जाता है। तो पहला है नारियल। हिंदू धर्म में नारियल को शुभ माना जाता है और हर काम की शुरुआत से पहले नारियल के बिना पूजा भी नहीं की जाती है। आप चाहे तो नवरात्रि के दिनों में कच्चा नारियल खा सकते हैं और ड्राई फ्रूट्स से निर्मित नमकीन में भी सेंधा नमक डालकर उसमें नारियल के मिक्स कर सकते हैं, तो आप नारियल खा सकते हैं। दूसरा है मिश्री। वैष्णो देवी में माँ को मिश्री का भोग लगाया जाता है। नवरात्रि में भी मिश्री का भोग आप देवी माँ को लगाकर और अपने व्रत के आहार में भी इसे शामिल कर सकते हैं। तीसरा है अखरोट। अखरोट भी माँ वैष्णो देवी को बहुत ही पसंद है। अखरोट का प्रसाद आप सबने ही खाया होगा। नवरात्रि में अखरोट का भोग लगाकर अपने व्रत के आहार में भी आप इसे शामिल कर सकते हैं। अगला है मखाने। नवरात्रों में मखाने की खीर का भोग देवी माँ को लगाना चाहिए और व्रत खोलते समय इसका सेवन करना चाहिए। मखाने की खीर का भोग लगाना माता को बहुत शुभ माना जाता है। और इसके बाद है छुआरा। माता को प्रसाद के रूप में छुआरे का भोग भी लगाया जाता है और नवरात्रि में छुआरा खाना भी बहुत शुभ माना जाता है, तो इसलिए आप छुआरे का भी सेवन कर सकते हैं। अगला है बादाम। नवरात्रों में आप बादाम का उपयोग भी कर सकते हैं, ये शुभ माना गया है। इसके खाने से नवरात्रि में पूरे दिन एनर्जी भी बनी रहती है। तो ये कुछ चीज़ें जो मैंने आपको बताई, इनको आप नवरात्रि में भोग लगाकर ग्रहण कर सकते हैं। इससे आपके शरीर में ऊर्जा भी बनी रहती है और इनका खाना और भोग लगाना दोनों शुभ माना गया है। तो दोस्तों, यदि आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए। जय माता दी।